Welcome back to another video. I hope आप सब लोग मस्त और टकाटक होंगे। सो गाइस आज है डेट कितना, 11 सितंबर, और आज मैं गाइस आपको अपडेट दूंगा। और आज तो mutual fund को लेके काफी अच्छा बढ़िया बढ़िया अपडेट है। आप लोग कमेंट्स में बताओ आप लोग को भी mutual fund में क्या अपडेट आया है आज, पॉजिटिव या नेगेटिव। मैं अपना आगे बताऊंगा, बाकी स्टॉक्स की खबर आज दूंगा, ऊपर है या नीचे जो भी है बताऊंगा मैं भी आपको, वहां पे कौन सा साइन है, पॉजिटिव या नेगेटिव। बट ओवरऑल पूरा वीडियो एंड तक देखना तो आपको पूरा अपडेट मैं दे दूंगा। और बाकी गाइज बात करें अभी mutual fund की सबसे पहले, तो भाई आज तो बहुत अच्छा तरीके से पॉजिटिव आया है, 1.04% का रिटर्न आया है, four point, forty three point nine eight percent का टोटल रिटर्न है, जो कि अब टोटल मेरा पहुंच चुका है eleven lakh eighty four thousand two hundred and two rupees के अराउंड, तो जो कि काफ़ी अच्छा है गाइस, लाइक यू नो काफ़ी सेटिस्फाइंग मेरे लिए, तो मुझे तो ये लाइक यू नो लग रहा है ओवरऑल। अब देखते हैं आगे आने वाले टाइम पे ये और बढ़ेगा यहाँ से कितना या नीचे जो भी रहेगा, ऐसे अपडेट इसका भी दूंगा। आप लोग कमेंट्स में बताओ गाइस आप लोग का ऊपर आया है या नीचे। बाकी बात करें आज स्टॉक portfolio की, तो भाई नेगेटिव है यहाँ पे, 1.54% से नेगेटिव आया है, 12.03% का भी टोटल नेगेटिव है। तो अराउंड, अराउंड जितना मुझे याद है जुलाई मंथ से मैंने किया हूँ, तो भाई नेगेटिव तो चल रहा है। अब देखते हैं जब तक होल्ड करता हूँ तब तक क्या इसका अपडेट है, बाकी टाइम आने पे पता चलेगा। उसके अलावा गाइज ये रहा मेरा दूसरा स्टॉक portfolio, इसमें भी आज वन डे नेगेटिव पे ही गया है 1.52% पे। और टोटल रिटर्न देखेंगे तो अगेन यहाँ पे भी नेगेटिव है, 12.17% का टोटल नेगेटिव है। तो दोनों स्टॉक portfolio जो मेरे हैं नेगेटिव में है। एंड मेरा यहाँ पे देखेंगे आप mutual fund portfolio, ये दूसरा वाला, इसमें twenty five thousand four hundred and twenty eight rupees के अराउंड इन्वेस्ट किया हूँ, तो seven point nine seven seven percent का टोटल रिटर्न है। तो ये अभी पॉजिटिव में आज दिख रहा है, मतलब अभी तो टोटल रिटर्न तो पॉजिटिव में ही है। तो ओवरऑल इसको मैंने मई मंथ में डाला था, और बाकी मेरे दोनों ये जो स्टॉक portfolio है ये मैंने जुलाई में री इन्वेस्ट एंड जुलाई में न्यू इन्वेस्टमेंट किया था। तो ओवरऑल अभी देखेंगे जब से इन्वेस्टमेंट किया हूँ तो तब से नेगेटिव ही है। बाकी टाइम आने पे पता चलेगा गाइस, बिकॉज देखो अभी, अ, स्टॉक्स का काफी नेगेटिव ही चल रहा है। अभी कब पूरा पॉजिटिव में आएगा ग्रीन, जब से डाला हूँ तब से लाल लाल ही दिख रहा है मुझे, ग्रीन वाली बत्ती तो दिख ही नहीं रही है। देखते हैं कब आता है टाइम, जब तक होल्ड करूंगा तो आपको दिखाते रहूंगा। बाकी आप, आप लोग भी कमेंट्स में बताओ गाइस आज आपको स्टॉक्स एंड portfolio में और, अ, mutual fund portfolio में दोनों में कैसा अपडेट आया है। तो ये मैंने अगस्त मंथ से डाला था, इसमें भी आज नेगेटिव में ही क्लोज हुआ है 1.22% का। टोटल इन्वेस्टेड अमाउंट है fifty two thousand six hundred eighty one rupees के अराउंड, और अभी नेगेटिव दिखा रहा है 4.79% का। तो ओवरऑल स्टॉक्स तो तीनों portfolio में बैंड ही बजी हुई है, नेगेटिव ही है सारे के सारे। ठीक है, तो इन्होंने कमेंट किया investment in mutual fund 1 year और 3 ईयर ब्रो। अभी तो फिलहाल मुझे ब्रदर एक साल के ऊपर हो गया है मुझे इन्वेस्टमेंट करते करते ग्रो वाले में। अ, अब स्टॉक्स में जो mutual fund में मैंने वो ये साल से डाला हूँ, और स्टॉक्स में भी मैंने इन्वेस्टमेंट यही साल में किया हूँ। जस्ट एक स्टॉक का भी अपडेट दे देता हूँ। अ, तो mutual fund का अगर ग्रो में आप पूछेंगे जो मैं इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ eight lakh twenty two thousand के अराउंड, वो मुझे एक साल के ऊपर हो चुका है। अगस्त में डाला था मैंने, जुलाई में डाला था सॉरी, लास्ट ईयर 2023 में। तो अभी ऑलमोस्ट एक, एक महीने के काफ़ी महीना हो चुका है ऊपर। और इनका कमेंट है हाउ मेनी डेज इन्वेस्टमेंट। ये सेम आंसर मैं आपको वही दे रहा हूँ ब्रदर जो मैंने भी आपको, जो अभी मैंने आपसे पहले जो कमेंट का रिप्लाई किया।
इनका कमेंट है, खटाखट माइनस हो रहा है, portfolio जीरो होने की रेस चल रहा है शायद। भाई जो अगर आप स्टॉक portfolio की बात करोगे तो डेफिनेटली मेरा भी स्टॉक portfolio काफी नेगेटिव ही रिटर्न दे रहा है काफी टाइम से, जब से इन्वेस्टमेंट किया हूँ। अब देखते हैं, पॉजिटिव रहते हैं जब तक, मैं तो मैं तो रह रहा हूँ जब तक मैं होल्ड करूंगा। बाकी आप भी अपने हिसाब से अपनी responsibility पे जो भी करो, अपने अपना डिसीजन लो। चलो गाइस, तो फिर वीडियो को यहीं पे एंड करता हूं। एंड गाइस ऐसे ही चैनल को सपोर्ट दिखाओ, ज्यादा दिखाओ गाइस, लेकिन कभी भी कम मत दिखाओ। और अपना
ख्याल रखो, ध्यान रखो, बाय एंड टेक केयर।